हेलो दोस्तों, मैं कुलदीप सिंह और आप देख रहे हैं my technical support tips and tricks. दोस्तों, राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की घोषणा की है। इसमें राज्य के सभी परिवारों को पाँच लाख रुपए तक का कैशलेस स्वास्थ्य बीमा मिलेगा। तो दोस्तों, इसमें रजिस्ट्रेशन के लिए 30 अप्रैल लास्ट डेट है और इसमें लगने वाला सबसे महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है आपके jan aadhar card. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी यही बात करने वाले हैं कि jan aadhar card आप मोबाइल में कैसे download कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए भामाशाह कार्ड। अगर भामाशाह कार्ड बना हुआ है तो आप jan aadhar card मोबाइल के थ्रू download कर सकते हैं। दोस्तों, ये स्कीम राजस्थान के लिए है। तो दोस्तों, अभी हम चल चलते हैं और बात करते हैं इसको कैसे download किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले दोस्तों, हमको जाना होगा प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जाके हम jan aadhar card app download कर लेना है। तो दोस्तों, ये jan aadhar card आ गया यहाँ पे, यहाँ से हम इंस्टॉल कर लेते हैं इसको। और एक बार ये जब इंस्टॉल हो जाएगा तो हम बाकी की प्रोसेस करते हैं। दोस्तों, जब तक ऐप इंस्टॉल होता है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही important news, tips and tricks जो भी मोबाइल सोशल मीडिया से रिलेटेड होती है वो मैं लेके आता रहता हूँ। और दोस्तों, इसीलिए आप चैनल को Subscribe कर लीजिए और रेड कलर का साथ में बेल आइकन है उसको दबा लीजिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों, jan aadhar card download हो चुका है, अभी इसको हम ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन download हो गया है, अभी हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो ये दोस्तों ओपन हो गया है। अभी देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन आ रहे हैं, गेट ई कार्ड और गेट jan aadhar आईडी और गेट डेप डिटेल। तो अगर हम आपके पास पहले से अगर आपके पास jan aadhar आईडी है तो आप यहाँ पे एंटर करके और डायरेक्टली भी प्रिंट कर सकते हैं और download कर सकते हैं। बट अगर आपके पास jan aadhar card आईडी नहीं है तो गेट jan aadhar आईडी है, इस पर आपको क्लिक करना है। और देखिए यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन आ रहे हैं, Jan Aadhaar ID, acknowledge ID, Aadhaar ID और फैमिली आईडी। तो अब फैमिली आईडी के अंदर आपको भामाशाह कार्ड का आपका जो नंबर है वो डाल देना है और जो भी इससे मोबाइल जो भी मेंबर्स है वो लिंक रहेंगे अगर आपके मोबाइल से, तो जिनका भी आपने रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर डाला हुआ है भामाशाह के अंदर वो डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। उनमें से किसी भी मोबाइल नंबर पे आपको क्लिक कर लेना है। जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा। जो नंबर पे आपने क्लिक किया है उस नंबर का एक उस नंबर पे एक ओटीपी आएगा। तो जैसे अभी मेरे पास दो यहाँ पे डिटेल आ रही है, देखिए अभी ओटीपी आ गया है तो मैं ओटीपी इसमें डाल के नीचे में और यहाँ से वेरीफाई कर लूँगा।
तो ये मैं ओटीपी डाल दिया है और अभी मैं वेरीफाई कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मेरा फैमिली jan aadhar आईडी लिखा हुआ आ गया है, जो कि मैंने ब्लर कर रखा है। तो आपका यहाँ पे फैमिली jan aadhar आईडी आ जाएगा। अभी ये फैमिली jan aadhar आईडी हम गेट ई कार्ड का जो मैंने आपको बताया था उसमें जाएंगे और वहाँ पे इसको एंटर करेंगे और नीचे आप देखेंगे गेट फैमिली मेंबर डिटेल, तो इस पर हम क्लिक करेंगे तो वापस से जो भी मोबाइल नंबर डाले हुए रहेंगे उनके सबकी डिटेल मेंबर्स की आ जाएगी। उनमें से किसी भी एक पे हम क्लिक करेंगे, जो भी मोबाइल आपके पास हो उसका आप पे क्लिक करना है। फिर से उसके पास में एक ओटीपी जाएगा उस नंबर पे। ये देखिए ओटीपी आ गया है, तो वो ओटीपी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। फिर से एक बार ओटीपी डालने के बाद में हम इसको वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे एक पीडीएफ की फॉर्मेट में कार्ड आपके पास में डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए अभी ये प्रोसेस हो रहा है। ये जो परमिशन मांग रहा है उसको अलाउ कर देना है। देखिए अभी यहाँ पे आपका ओपन विथ आ रहा है, तो आप इसको पीडीएफ के फॉर्मेट में है तो आपको एडोब या पीडीएफ का जो भी आपके पास एप्लीकेशन है आप उसके थ्रू इसको ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं इसको पीडीएफ वाला जो मेरा फर्स्ट आइकन है उस पर मैं क्लिक करके और इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये मेरा jan aadhar आईडी कार्ड है वो डाउनलोड हो चु-, डाउनलोड हो चुका है। अभी मुझे इसको सेव कर लेना है और सेव करने के लिए मैं क्या करूँगा, ऊपर में जो राइट साइड कॉर्नर में तीन डॉट दिए हैं, मैं तीन डॉट पे क्लिक करके और इसको डाउनलोड कर लूँगा। तो चलिए मैं इसको पहले डाउनलोड कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों ऊपर में सिंबल बना हुआ आ रहा है कि मेरे ये डाउनलोड हो चुका है। अब इसमें आप इसको कलर प्रिंट निकाल के और आप इसको एज ए कार्ड भी आप लेमिनेशन करवा के आपके पास सेव रख सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी भी आप अपने पास रख सकते हैं। और तो दोस्तों अगर आपको वीडियो कैसा लगा है, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और महत्वपूर्ण है आपके लिए जानकारी अगर, तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये 30 अप्रैल से पहले जो भी जिनके लिए भी यूजफुल हो, ज-, jan aadhar card, कार्ड के बारे में जिनको जानकारी नहीं है उनको jan aadhar card के बारे में जानकारी मिल सके और वो डाउनलोड करके और अपने, अ, राजस्थान की जो महत्वाकांक्षी मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना है 2021 की, उसके लिए वो रजिस्टर कर सकते हैं। ये बहुत ही, अ, बहुत ही काफ़ी उपयोगी और चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना है जो कि राजस्थान के हर परिवारों को 5 लाख रुपए तक का कैशलेस, कैशलेस स्वास्थ्य बीमा देती है। और दोस्तों अगर आपको और भी ऐसी ही जानकारी कुछ भी चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और रेड कलर का बेल आइकन है उसको दबा लीजिए ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो के अपडेट आपको टाइम पे मिलते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों। Thank you.